सब्दों से वाक्य बनता है और एक वाक्य में एक भाव चिपा होता है उस भाव का क्या परभाव है? वो एक अच्छी दिशा में लेकर जाएगा भाव या एक निगेटिव डारेक्शन में लेकर जाएगा ये उस सेंटेंस उस वाक्य पर निर्भर करता है अब ये देखे कि वो एक वाक्य है कहीं मिसिंटरप्रेट तो नहीं करता समाज की किसी एक परिस्थिती को चोकीदार चोर है इस एक सेंटेंस ने जो चोकीदार कम्यूनिटी है उस पर कोश्चन मार्ग कर दिया है अब किसी भी चोकीदार को अगर ऑपजर करते हैं तो उस चोकीदार की जो डिगनिटी है समाज के अंदर जो उसका रेस्पेक्ट है जो उसकी वरकिंग है वहाँ पर एक कोश्चन मार्ग लगा है तो ये जो सेंटेंस है इसका जो नजरिया है देखने का वो एक समाज के अंदर उस व्यक्ति के लिए उस इंडिविजुल के लिए जो अवेर था उस पर कोश्चन मार्ग है लेकिन दूसरा सेंटेंस कि चोकीदार जागरुक है चोकीदार मैं हूँ मैं चोकीदार हूँ ये जो सेंटेंस है ये इस सेंटेंस की जो फिलिंग है वो ये है कि हाँ being the person of this country मैं aware हूँ हर उस illegal activity के लिए जो समाज में हुई है और country के अंदर हुई है मैं जागरुक हूँ मैं चोकिदार हूँ मैं चोकिदार हूँ मैं चोकिदार हूँ